Jos Buttler and Mohammad Rizwan दोनों को ही जनता अपने टीम में लेके बैठे हुए हैं। बट क्या आपको पता है कि 83% एंड 90% सिलेक्शन वाले दोनों ही प्लेयर्स शायद से इस मैच को मिस करने वाले हैं। जॉश बटलर पूरे सीरीज़ में सिर्फ एक से दो मैचेस ही खेलेंगे एंड मोहम्मद रिजवान शायद से फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच को मिस करने वाले हैं। ये लगभग 80 टू 90% कंफर्म आप मान के चल सकते हैं। तो अगर ऐसा ही हुआ तो दोनों टीम्स का प्लेइंग 11 का कॉम्बिनेशन कैसा बैठेगा, कौन से प्लेयर के सामने कौन सा प्लेयर मैचअप बना सकता है, सब कुछ इस Video में हम डिस्कस करेंगे। वेन्यू स्टैट्स कैसा है, हेड टू हेड स्टैट्स कैसा है, सब कुछ आपको इस Video में मिलेगा। दोस्त, अगर आप पहली बार हमारे YouTube Channel पे विजिट कर रहे हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा, काइंडली हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब करके इस फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। उसके बगल वाले बेल बटन को प्रेस करके ऑल पे करना बिल्कुल ना भूलें। यहाँ पे ये वाला साइन पे अगर आप क्लिक करते हैं ना, आपको नीचे लेके जाएगा। यहाँ पे Telegram चैनल का लिंक पिन किया हुआ है, इस नीले वाले लिंक पे क्लिक करेंगे आप सीधे हमारे Telegram चैनल पे पहुँच जाएंगे। दोस्त, मैच खेला जाएगा रात के 8 बजे, कहाँ पे? नेशनल स्टेडियम कराची में, जहाँ पे 181 टी ट्वेंटी मैचेस आज तक खेले जा चुके हैं, जहाँ पे एवरेज स्कोर ना बैटिंग फर्स्ट करते हुए 187 का है। तो इससे आपको क्या पता चल रहा है कि काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच आपको देखने को मिल सकता है। सेकेंड इनिंग का एवरेज स्कोर भी कम नहीं है, 172 का है। हाईएस्ट टोटल 238 फॉर 3 जो कि पीएसएल के एक मैच पे बना था 2019 में। इस वेन्यू पे दोनों टीम्स का परफॉर्मेंस देखेंगे। ऑब्वियसली पाकिस्तान का होम ग्राउंड है, सातों के सातों मैचेस जीते हैं। इंग्लैंड इस वेन्यू पे आज तक एक भी मैच नहीं खेला है। अच्छा, चलिए देख लेते हैं इस वेन्यू पे टॉप परफॉर्मर्स टी ट्वेंटी मैचेस में कौन-कौन रहे हैं। पाकिस्तान के तरफ से कैप्टन बाबर आजम 60 का एवरेज है, और आप ये, ये नहीं भूले होंगे शायद से कि बाबर जो है कराची किंग्स को रिप्रेजेंट करते हैं पीएसएल में, तो इनका ये होम ग्राउंड हो गया, ठीक है ना। 14 इनिंग्स में 1458 रन्स किए हैं। मोहम्मद रिजवान 53 के एवरेज से 18 इनिंग में 808 रन्स किए हैं। आसिफ अली 27 के एवरेज से 31 इनिंग में 605 रन्स। वहीं शान मसूद 26 के एवरेज से 16 इनिंग में 426 रन। इफ्तिखार अहमद 22 के एवरेज से 25 इनिंग में 425। हैदर अली 16 इनिंग में 371 रन 24 के एवरेज से। शादाब खान का 22 का एवरेज है इस वेन्यू पे। मोहम्मद नवाज़ का 26 का एवरेज है विद द बैट, ठीक है। शादाब खान इस वेन्यू पे 21 इनिंग में 32 विकेट्स निकाल चुके हैं। मोहम्मद हसनैन 16 इनिंग में 24 विकेट निकाल चुके हैं। तो ग्रैंड लीग के बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक आज आपके लिए हसनैन हो सकते हैं, किसी का ध्यान नहीं है बट इस वेन्यू पर रिकॉर्ड अच्छा है। हरीश राउफ 16 इनिंग में 21 विकेट, मोहम्मद नवाज़ 23 इनिंग में 19 विकेट निकाले हैं। मोहम्मद वसीम और एक आपके लिए ग्रैंड लीग के पिक जो कि 12 इनिंग में 17 विकेट निकाल चुके हैं इस वेन्यू पे। शाहनवाज धानी 9 इनिंग में 15 विकेट, बट फर्स्ट मैच में शायद इनको ना खिलाया जाए। खुशदिल शाह 9 इनिंग में 10 विकेट और नसीम शाह 9 इनिंग में 8। इंग्लैंड की तरफ से इस वेन्यू पे जो करंट स्क्वाड अभी इंग्लैंड का आया है, सिर्फ एक ही प्लेयर खेला है, एलेक्स हेल्स, जो कि पीएसएल में खेले थे। 31 के एवरेज से इस वेन्यू पे रन किए हैं 14 इनिंग में 411। अच्छा दोस्तों, अब बात करेंगे रिसेंट मैचेस जो कि इस वेन्यू पे खेला गया है, वहाँ पे कैसा क्या हुआ है, कैसा क्या नहीं हुआ है, ठीक है। देखो लास्ट मैच जो खेला गया था पीएसएल का पिछले साल सेवन फरवरी को, वहाँ पे बैटिंग फर्स्ट करते हुए 204 बना था, वो चेज़ भी हुआ था। अगर तरीके से चेज़ करेंगे ना तो इस वेन्यू पे चेज़ होता है, बट अभी जो मैं आपको दिखाऊंगा पिछले 10 मैचेस जो इस वेन्यू पे खेला गया है, वहाँ पे आपको सिर्फ दिखेगा कि 3 मैचेस बैटिंग सेकेंड मतलब चेजिंग साइड जीते हैं और 7 मैचेस बैटिंग फर्स्ट करने वाला टीम जीता है। क्यों, वो भी मैं आपको बताऊंगा। सिलसिला यहाँ से शुरू होता है। देखिए 222 3 विकेट के नुकसान पे बैटिंग फर्स्ट करते हुए चेज नहीं हुआ, क्लोज भी नहीं जा पाए थे। एक्चुअली होता क्या है, जो भी टीम बैटिंग फर्स्ट करते हैं ना, वो इतना लंबा स्कोर बना देते हैं कि चेज करना मुश्किल हो जाता है। एंड वहीं पे सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स काफ़ी ज़्यादा गेम में आते हुए आपको दिखेंगे, क्योंकि स्पिनर्स को उस टाइम पे ज़्यादा अटैक करने जाते हैं बैटर्स, ठीक है। उसके बाद देखेंगे 174 जो कि चेज़ नहीं हुआ, हालांकि क्लोज गया था। 173 ये भी चेज़ नहीं हुआ, ठीक है ना। उसके बाद देखेंगे 229 ये भी चेज़ नहीं हुआ, हालांकि 186 तक गया था सेकेंड इनिंग में, ये भी कम नहीं है, ठीक है। 199 फॉर 4 चेज़ नहीं हुआ। उसके पहले देखेंगे 217 चेज़ नहीं हुआ, हालांकि 197 तक गया था। 174 फॉर 4 चेज़ नहीं हो पाया था, यहाँ पे 170 चेज़ हुआ था और यहाँ पे 168 चेज़ हुआ था। ओवरऑल समरी देखेंगे पिछले 10 मैचेस का इस वेन्यू पे, जैसा कि मैंने बोला कि 3 बार सिर्फ बैटिंग सेकंड करने वाला टीम और 7 बार बैटिंग फर्स्ट करने वाला टीम जीता है। हालांकि कल जब मैच होगा, मतलब कि आज जब मैच, अ, होगा, तो कैप्टन टॉस जीत के ना बैटिंग सेकंड करना ही प्रेफर करेंगे ज़्यादातर इस वेन्यू पे, बैटिंग फ्रेंडली पिच को देखते हुए, ठीक है। पेसर्स फर्स्ट इनिंग में 31 विकेट्स, सेकंड इनिंग में 37 विकेट्स निकाले हैं। स्पिनर फर्स्ट इनिंग में 16 तो सेकंड इनिंग में 25 विकेट निकाले हैं। तो सेकंड इनिंग में स्पिनर्स थोड़ा सा ज़्यादा गेम में आते हैं। एंड एक चीज़ अगर आप नोटिस करेंगे ना कि सेकंड इनिंग में विकेट्स ज़्यादा गिरे हैं, ठीक है।
बाकी बात करेंगे हेड टू हेड मैचेस के बारे में, तो total 20 T twenty matches England and Pakistan के बीच में आज तक खेला गया है, जहां पे 14 बार इंग्लैंड तो सिर्फ 6 बार पाकिस्तान जीता है। बट पिछले जो 5 मैचेस खेले गए हैं वहां पे कंपटीशन क्लोज रहा है, सिर्फ 3 बार इंग्लैंड और 2 बार पाकिस्तान जीते हैं। रिसेंट कुछ हेड टू हेड मैचेस अगर आप उठा के देखेंगे, 2021 में एक मैच खेला गया था जहां पे इंग्लैंड 3 विकेट से चेस करते हुए जीता था। मोहम्मद रिजवान 76 नॉट आउट किए थे बैटिंग फर्स्ट करते हुए। शदाब एंड उस्मान कादिर एक एक विकेट, डेविड मलान 31 किए थे, बटलर 21, यहाँ पे आदिल रशीद 4 विकेट निकाले थे और मोइन अली 1 विकेट, ठीक है। उसके पहले 200 all out 155 for 9 England batting first करते हुए जीता था। जॉश बटलर का परफॉर्मेंस है, मोइन अली 36 रन 2 विकेट, आदिल रशीद 2 विकेट। यहाँ पे मोहम्मद रिजवान का नाम आपको फिर से दिख रहा है, बाबर आजम 22 रन किए थे सिर्फ, शादाब खान 36 not out 1 wicket, Hasnain head to head matches में काफ़ी अच्छा किए हैं, 3 <coughs> विकेट और यहाँ पे हरीश सॉरी यहाँ पे हरीश राउफ 2 विकेट निकाले थे, ठीक है। यहाँ पे 232 फॉर 6 और 201 पे ऑल आउट हो गए थे इंग्लैंड। बाबर आजम बैटिंग फर्स्ट करते हुए 85 किए थे। रिजवान का नाम आपको फिर से दिख रहा है, शादाब खान का नाम आपको फिर से दिख रहा है, हसनैन का नाम आपको फिर से दिख रहा है। तो हसनैन का इस वेन्यू पे भी रिकॉर्ड अच्छा है और अभी हेड टू हेड मैचेस में भी बार बार नाम आ रहा है। और same goes for Shadab Khan, Rizwan and Babar Azam, ये चारों का इस वेन्यू पे रिकॉर्ड अच्छा है, plus head to head record में भी बार बार नाम आ रहा है। हरीश राउफ का भी सेम है, ठीक है। वहाँ पे 190 for 4, 185 for 8 Pakistan batting first करते हुए जीता था। वो तब हफीज़ थे जो कि 86 किए थे, बाबर आजम 21 किए थे, शाहीन शाह अफरीदी अभी नहीं है, इमाद वसीम नहीं है, हरीश राउफ का एक विकेट, मोइन अली 61 रन्स एक विकेट, बैंटन अभी नहीं है, जॉर्डन नहीं है, करण नहीं है, ठीक है। यहाँ पे 195 for 4, 199 for 5 England chase करते हुए जीता था, हफीज़ नहीं है, बाबर आजम 56, फ़खर ज़मान नहीं है। यहाँ पे शादाब खान का नाम आपको फिर से दिख रहा है 3 विकेट के साथ, राउफ 2 विकेट, मॉर्गन नहीं है, मलान 54, यहाँ पे बैरिस्टो नहीं है, बैंटन नहीं है, आदिल रशीद 2 विकेट, जॉर्डन नहीं है, करण नहीं है, ठीक है। अच्छा, तो हेड टू हेड मैचेस में टॉप परफॉर्मर्स कौन कौन आपको दिखे? बाबर आजम 45 के एवरेज से इंग्लैंड के अगेंस्ट रन किए हैं, 7 इनिंग में 275। मोहम्मद रिजवान 51 के एवरेज से रन किए हैं, 5 इनिंग में 206। शादाब खान 6 इनिंग में 10 विकेट निकाल चुके हैं, इंग्लैंड के सामने विकेट निकालना ये पसंद करते हैं। बाकी हरीश राउफ 5 इनिंग में 6 विकेट निकाले हैं इंग्लैंड के सामने। अब इंग्लैंड की तरफ से हेड टू हेड मैचेस में जॉश बटलर का पाकिस्तान के against head to head matches में एवरेज सिर्फ 18 का है, सिर्फ और सिर्फ 18 का, ठीक है। मोइन अली सिर्फ 15 का एवरेज है। यहाँ पे आदिल रशीद 9 इनिंग में 13 विकेट निकाल चुके हैं।
अच्छा दोस्तों, पाकिस्तान की तरफ से अगर मोहम्मद रिजवान ओपनिंग नहीं करेंगे या फिर इस मैच को मिस करेंगे तो ओपनिंग बाबर आजम के साथ कौन करेगा, नंबर तीन पे कौन खेलेगा। देखिए यहाँ पे तो मैंने रिजवान का नाम अभी के लिए लिख के रखा है बाबर आजम के साथ। अगर बाबर आजम के साथ रिजवान ओपनिंग नहीं कर पाते या फिर रिजवान को बिठाया जाता है, रेस्ट करवाया जाता है फर्स्ट मैच के लिए, तो शान मसूद सीधे सीधे ओपनिंग करेंगे बाबर आजम के साथ और बेंच से हैदर अली आपको खेलते हुए दिख जाएंगे इस मैच में, ठीक है ना। ये जो हैदर अली है नंबर तीन पे सीधे सीधे आ जाएंगे, ठीक है। तो नंबर वन पे बाबर आजम, नंबर टू पे यहाँ पे शान मसूद और नंबर तीन पे हैदर अली। टॉप थ्री फिक्स हो गया। नंबर चार पे जैसे हैं इफ्तिखार अहमद वैसे आएंगे, नंबर पाँच पे खुशदिल शाह आपको दिखेंगे, फिर आसिफ अली, शादाब खान, मोहम्मद नवाज़, नसीम शाह, हसनैन और राउफ। बाकी ऑर्डर फिक्स है, सिर्फ टॉप तीन का अभी भी मसला है। जितना मैंने सुना है 80% कंफर्म है कि मोहम्मद जो रिजवान है फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच को मिस करने वाले हैं, ठीक है। बेंच में आपको मोहम्मद वसीम जूनियर दिखेंगे जो कि बॉलिंग ऑलराउंडर है, Usman Qadir leg break bowler, Abrar Ahmed आपको दिखेंगे, बाकी शाहनवाज धानी है जिनको शायद हसनैन के जगह खिलाया जा सकते हैं, बट चांसेस बहुत ही कम है, ठीक है। इनको लगभग पानी पीना, पिलाने के लिए ही लेके जाया जाता है। यहाँ पे मोहम्मद हारिस है जिनको as a backup wicket keeper लाया गया है, यहाँ पे आमिर जमाल है, ठीक है। अच्छा, अब आप मुझसे ये पूछ सकते हो अगर रिजवान को नहीं खिलाया जाएगा तो विकेट कीपिंग कौन करेंगे। अगर देखो मोहम्मद हारिस को अगर खिलाया जाएगा तो वो अलग बात होगा, बट मुझे नहीं लगता मोहम्मद हारिस को भी मौका मिलेगा फर्स्ट मैच में अगर रिजवान नहीं खेलते हैं तो। तो यहाँ पे खुशदिल शाह जो है ना, वो जो डोमेस्टिक मैचेस होते हैं वहाँ पे विकेट कीपिंग किए हैं बहुत बार, तो मुझे लगता है खुशदिल शाह से विकेट कीपिंग करवाया जाएगा और रिजवान को रेस्ट देके सीधे सीधे शान मसूद और बाबर आजम के साथ ओपनिंग करेंगे। हैदर अली नंबर तीन पे स्लॉट इन कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, मसला सिर्फ पाकिस्तान के प्लेइंग इलेवन में नहीं है, इंग्लैंड के प्लेइंग इलेवन में भी है। जॉश बटलर तो आए हैं पाकिस्तान, बट उन्होंने सीधा सीधा बोला है कि मैं सिर्फ एक दो मैच ही खेलूँगा ज़्यादा से ज़्यादा, बाकी क्योंकि उनको थोड़ा सा इंजरी कंसर्न है, निगल है, तो वो ज़्यादा नहीं खेलेंगे। मेन कैप्टन इनके तरफ से होने वाले हैं मोइन अली और इनका playing eleven with batting order ना फर्स्ट मैच में मेरे हिसाब से कुछ ऐसा आपको दिख सकता है, जहां पे Will Jacks के साथ एलेक्स हेल्स ओपनिंग करेंगे, डेविड मलान नंबर तीन पे आएंगे, कैप्टन मोइन अली नंबर चार पे आएंगे, फिल सॉल्ट आएंगे नंबर पाँच पे। या फिर ऐसा हो सकता है कि फिल सॉल्ट ऊपर जा सकते हैं एंड Will Jacks के जगह यहाँ पे नीचे बन सकता है, ठीक है। हैरी ब्रुक फिनिशिंग करेंगे सैम करन के साथ, फिर डेविड विली है जो नए बॉल से बहुत ज़्यादा कारगर साबित हो सकते हैं, रिचर्ड ग्लीसन है right medium fast, Reece Topley left लेफ्ट आर्म मीडियम, और यहाँ पे आदिल रशीद है लेग ब्रेक बॉलर और टीम के मेन स्पिनर। बेंच में आपको मार्क वुड दिखेंगे, जॉर्डन कॉक्स है backup wicket keeper, Liam Dawson left arm orthodox spinner और बॉलिंग ऑलराउंडर, बेन डकेट है यहाँ पे, Tom Helm, Jos Buttler bench में ही रहेंगे ज़्यादातर, Ollie Stone, Chris Woakes and Luke Wood. अच्छा, विकेट कीपिंग सेक्शन में आएंगे, जैसा कि मैंने आपको बोला वीडियो के बिल्कुल शुरुआत में ही कि बटलर भी शायद से रेस्ट करेंगे एंड रिजवान को भी शायद से फर्स्ट मैच में रेस्ट करवाया जाएगा। तो ऑप्शन कौन बचे? फिल सॉल्ट, जो कि टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर सकते हैं मेरे हिसाब से, क्योंकि हारिस के खेलने के चांसेस बहुत ही कम है। खुशदिल शाह से विकेट कीपिंग करवाया जा सकता है, ठीक है। बैटिंग सेक्शन में बाबर आजम को लेना है, हिल्स को लेना है, डेविड मलान को लेना है ऐसे विकेट पे जहाँ पे रन्स काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। शान मसूद अगर ओपनिंग करेंगे, जिस तरीके के फॉर्म में है, सीधे सीधे मेरे टीम में आएंगे। अगर फिल सॉल्ट ओपनिंग करते हैं तो Will Jacks नीचे आएंगे, तब मैं इनको नहीं लूँगा। बाकी अगर Will Jacks को टॉप ऑर्डर में दिखाया जाता है तो मैं बिल्कुल प्रेफर करने वाला हूँ, ठीक है। फ़िलहाल मैं चार बैट्समैन के साथ ही जाऊंगा और इधर से मोइन अली मेरे फर्स्ट ऑलराउंडर होंगे, सैम करन मेरे सेकंड ऑलराउंडर और शादाब खान मेरे थर्ड ऑलराउंडर। आप चाहे तो डेविड विली के साथ भी जा सकते हैं या फिर नवाज़ के साथ भी जा सकते हैं। रिसेंटली एशिया कप में परफॉर्मेंस को देखने के बाद बहुत लोग नवाज़ को प्रेफर करेंगे, बट हर बार इनको ऊपर वो फिनिश करने के लिए नहीं भेजा जाएगा, एज अ पिंच हिटर नहीं भेजा जाएगा, ठीक है। यहाँ पे पाकिस्तान टीम क्या कोशिश करेंगे कि उनका जो शॉर्टकमिंग्स है मिडिल ऑर्डर में, वो मिडिल ऑर्डर के बैटर से ही वो कंप्लीट करवाया जाए, जैसे कि इफ्तिखार अहमद, खुशदिल शाह एंड कुछ हद तक हैदर अली, जो कि मिडिल ऑर्डर को काफ़ी ज़्यादा स्टेबिलिटी दे सकते हैं, उनको टेस्ट करने का कोशिश करेंगे। तो शायद एशिया कप के तरह जो कि बहुत ज़्यादा क्रंच मैचेस थे, यहाँ पे नवाज़ शायद आपको ऊपर आते हुए ना दिखे, ठीक है ना। इनका रोल ज़्यादातर बॉलिंग से ही आपको दिखेगा, इसलिए मैंने यहाँ पे सैम करन को प्रेफर किया है, जो कि चार ओवर कंप्लीट डालेंगे मेरे हिसाब से, प्लस इनको टॉप ऑर्डर में, टॉप ऑर्डर में मतलब एज अ पिंच हिटर भेजा जा सकता है। बॉलिंग सेक्शन में जाएंगे, इधर से आपको हारिस राउफ आपके लिए फर्स्ट पिक होना चाहिए इस पर्टिकुलर वेन्यू पे। बाकी रीस टॉपले को आप ले सकते हैं, शुरुआत में भी डालेंगे और डेथ में भी डालेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे आपको नसीम शाह को लेना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बॉलर, रीसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, स्पेशली नए बॉल के साथ। दोस्तों फिलहाल मेरा स्मॉल लीग का टीम कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा बनता है जहां पे कैप्टन मेरे होने वाले हैं मोइन अली, जो कि नंबर चार तक बैटिंग करेंगे, बॉलिंग भी कर सकते हैं क्योंकि खुशदिल शाह, शान मसूद यहाँ पे लेफ्ट हैंड बैटर्स हैं और उनके सामने Moeen Ali being the captain खुद बॉलिंग करने आ सकते हैं, ठीक है। वाइस कैप्टन इस टीम में मेरा बाबर आजम होंगे। अगर फिल सॉल्ट चेस करते हैं, मतलब इंग्लैंड चेस करते हैं, तो मैं एलेक्स हेल्स या फिर फिल सॉल्ट के साथ भी एज अ वाइस कैप्टन जा सकता हूं, क्योंकि बाबर आजम का रीसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं चल रहा। और एक चीज़, बाबर आजम पावर प्ले में जो राइट आर्म ऑफ ब्रेक है उनके सामने फंसते हैं, स्पेशली मोइन अली अगर पावर प्ले में बॉलिंग करने आएंगे तो मुझे ज़्यादा चौंकना नहीं है, ठीक है।
कहने का मतलब ये है कि मैं ज़्यादा चौंकूंगा नहीं अगर पावर प्ले में मोइन अली बाबर आजम के सामने बॉलिंग करने आए, और अगर शान मसूद भी ओपनिंग करते हैं बाबर आजम के साथ तो फिर मोइन अली का मैचअप भी बनता है शान मसूद के साथ, तो पावर प्ले में दो ओवर लगभग यहाँ पे मोइन अली डाल सकते हैं, ठीक है। बाकी आप अगर चाहो यहाँ पे सैम करन को हटा के किसी एक्स्ट्रा बैटर को लेना पिच को देखते हुए, बिल्कुल आप वो काम कर सकते हो। टॉप ऑर्डर के एक एक्स्ट्रा बैटर के साथ जा सकते हो, जैसे कि हैदर अली को अगर नंबर तीन पे खिलाया जाता है उनके साथ जा सकते हो, या फिर जो भी टॉप ऑर्डर के बैटर मैंने नहीं लिया है प्लेइंग इलेवन आने के बाद आपको दिखे कि इस टीम में नहीं है उनके साथ भी जा सकते हो, क्योंकि पिच पे रन्स बनेंगे। सेकेंड इनिंग वाले स्पिनर्स पे आप प्रेफर कर सकते हो, जैसे कि आदिल रशीद अगर सेकेंड इनिंग में डालते हैं दो तीन विकेट निकाल के आपको दे सकते हैं, ठीक है। अच्छा दोस्तों, बात करेंगे ग्रैंड लीग प्लेयर्स जो कि इस पर्टिकुलर स्क्रीनशॉट पे आप देख सकते हैं, जहां पे आपको दिखेगा शान मसूद टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे, हैदर अली को भी शायद से इस मैच में मौका मिलेगा और ये भी टॉप ऑर्डर में स्पेशली टॉप थ्री में स्लॉट इन कर सकते हैं। दोनों ही काफ़ी बेहतरीन फॉर्म से आ रहे हैं, बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हैं as a grand league pick, ठीक है, क्योंकि बाबर आजम नहीं चल रहे। अगेन अगर बाबर आजम जल्दी आउट हो जाते हैं इस मैच में बाई चांस, या फिर मोइन अली के बॉल से या फिर किसी भी नए बॉल बॉलर से, तो यहाँ पे शान मसूद एंड हैदर अली पूरे इनिंग को एंकर कर सकते हैं एंड एक्सेलरेट भी कर सकते हैं, ठीक है। दोनों का सिलेक्शन अंडर थर्टी परसेंट आपको दिखेगा। यहाँ पे विल जैक्स जो कि अंडर ट्वेंटी परसेंट सिलेक्टेड है, अगर टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, बॉलिंग शायद उतना ना करे, अगर टॉप ऑर्डर में इनको मौका मिलता है बिल्कुल आप ट्राई कीजिएगा। हिल्स का सिलेक्शन फ़िलहाल थर्टी टू परसेंट है, हाँ सिलेक्शन बढ़ेगा बट शायद अंडर फिफ्टी परसेंट ही सिलेक्शन रहे डेडलाइन तक, तो आप बिल्कुल इनको as a grand league captain vice captain try कर सकते हैं ऐसे पिच पे जहाँ पे बॉल काफ़ी अच्छे से बैट पे आते हैं और ऐसे पिच पे बैटिंग करना ये पसंद भी करते हैं। यहाँ पे डेविड विली का सिलेक्शन काफ़ी कम है जो कि नए बॉल के साथ स्विंग करके अर्ली ऑन विकेट्स दिला सकते हैं इंग्लैंड को, प्लस डेथ ओवर्स में भी डाल सकते हैं रीस टॉपले के साथ, ठीक है। बाकी यहाँ पे ये बैटिंग करके भी आपको पॉइंट्स दे सकते हैं, बट इनका बैटिंग आने का चांसेस काफ़ी कम है अगर शुरुआत में कोलैप्स नहीं हुआ तो, ठीक है। सैम करन का भी सिलेक्शन कम है। बाकी आदिल रशीद स्पेशली ऐसे पिच पे जहाँ पे सेकंड इनिंग में स्पिनर्स काफ़ी ज़्यादा गेम में आते हैं, वो काफ़ी अच्छा करके आपको दे सकते हैं, गुच्छे में आपको विकेट निकाल के दे सकते हैं, क्योंकि अगर एक बार फर्स्ट इनिंग में बहुत लंबा रन बोर्ड पे टांग दिया गया तो सेकेंड इनिंग में जो टीम चेस करने आएंगे उनके ऊपर हमेशा प्रेशर होगा, वो कोशिश करेंगे स्पिनर्स को अटैक करने का, फिर आदिल रशीद काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन आपके लिए बन जाएंगे। मोहम्मद हसनैन का इस वेन्यू पे भी रिकॉर्ड अच्छा है, हेड टू हेड रिकॉर्ड भी अच्छा है, बट सिलेक्शन कम है, बिल्कुल आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं।